केंदर सरकार की ओर से शुरू की गई स्वामित वे योजना के तहत ग्रामींड शेत्रों में रहने वाले ग्रह स्वामियों को अधिकार अभिलेक उपलब्द करा जाना है इसके लिए सर्वे ओफ इंडिया की टीम ड्रोन से सर्वे कर रही है टीम ने प्रितीत नगर पहुँच कर सर्वे किया टीम लीडर कैप्टन अनुराग ने बताया कि डोईवाला ब्लॉक और तहसील रिशिकेश में सर्वे का धिकांच काम पूरा हो चुका है उन्होंने बताया कि डोईवाला में 38 कलासी में 36 विकास नगर में 28 गाउं का सर्वे किया जा चुका है बतादे कि वर्तमान में ग्राम पंचायतों का सरकारी और क्रिशी से संबंदित भूमी का ही ब्योरा शाशन और प्रशासन के पास उपलब्द है गाउं में बने घरो आवासिए भूमी के अभिलेक अभी तक नहीं बने है गाउं में अकसर संपति विवाद, जमीन, खेत को लेकर जगडे सामने आते हैं अधिकांज ग्रामीडों के पास संपति को लेकर कोई रिकॉर्ड नहीं है संपत्ती पर मालिकाना हग दिलाने के उदेश्य से केंदर सरकार के और से स्वामित्व योजना की शुरुवात की गई तो स्वामित्व प्रमाण पत्र मिल जाने से लोगों को बैंकों से रिण और अन्य योजनाओं का लाब लेने में आसानी रहीगी सर्वे टीम में संदीप मन्राल, अमीश पाटिदार स्चा मिल रहे तीनों सर्वे उप इंडिया से हैं और प्रदान मंत्री के स्वामित्व योजना के अंतरगत हम गाउं प्रतीत वाला का सर्वे कर रहे हैं प्रतीत नगर का सर्वे कर रहे हैं जो रायवाला में है और ये हमारा ड्रोन जो आपने देखा है ड्रोन हमारा आइडिया फोर्ज क्यू सिक्स है ये एक गंटा का बैक अप देता है एक गंटा फ्लाई करता है एक सो बीस मीटर हाइट पर हम इसको उडाते हैं उसके बाद हम इसका डिजिटल मैप बनाएंगे वो मैप हम लोग अपने रेवन्यू डिपार्टमेंट में देंगे महिन चमोली गैर सेंड में आगामी एक मार्च से शुरू होने वाले विधान सब्वा बजट सत्र को लेकर जिला प्रशासन ने तैयारियां शुरू कर दी है डियम चमोली स्वाती एस भदोरिया ने जिले के शीर्च अधिकारियों की बैठक लेते हुए मौजूद व्यवस्थाओं की समिक्षा किये उन्होंने सत्र की कई व्यवस्थाओं के लिए नोडल अधिकारी न्यूक्त किये और उन्हें सत्र से पहले सभी व्यवस्थाओं को चाक चौबन करने की निर्देश दिये डीम ने नोडल अधिकारियों को विधान सभो बजट सत्र में हिस्सा लेने वाले मंत्रियों और विधाय को आवास आरक्षित और आवंटित करने के साथ ही अन्य सभी व्यवस्थाओं को सुनिश्चित करने की निर्देश भी दिये SDM को गैर सेंट, आदी बदरी, कंड प्रियाग, गौचर सहित, जनपत की सीमा से जुड़े अन्य जिलों में स्थित, गेस्ट हाउस और हुटलों में स्थित, आवासों को भी अधिग्रहत करने को कहा गया साथ ही, DM ने इस दौरान सभी सुरक्षा व्यवस्थाओं की भी समिक्षा की, DM ने सभी पुलिस अफसरों को समवेधन शील जगाहों पर सुरक्षा बरतने के आदेश भी दिये व्यवस्था के लिए नोडल ओफिसे सपोइंट कर जाएं, वहां पे भी उसकी सभी व्यवस्थाइं की जा रही है, बाकी जो आवास और भोजन की व्यवस्था होती है, वह सब भी पून की जा चुकी है और करेक्टिविटी जैसे वहां पे थोड़े से इशूस रहते हैं, तो इस पर हमाई जीयों से भी बात हुई है, और जीयों भी वहां पे दो टावर लगवा रहे हैं, और उनको इंपक्टम लोगों ने बोलाए कैनपी भी लगाते हैं, जिससे अगर किसी अन्नी का सिगनल नहीं भी आता है, तो तदकाल कोई जीयों का सिम लेकर वहां पे अपना संचार अतलीस बाधित ना हुई है, तो वहीं काशिपूर मीडिया सेंटर के समझ सदस्यों ने CPU और पुलिस के साथ मिलकर नगर शेत्र में एक जागरुकता रहली निकाली, जिसमें हातों में तक्ति के अंदर लोगों को हेलमेट पहनने के लिए बाद ये कर रही है, और जिस पर हेलमेट नहीं होता, उसका चालान काटते हैं, इस बात को डीजी पी ने गंबीरता से लेते हुए, शेहर के अंदर कुछ समय के लिए हेलमेट रोग देने के लिए CPU को निर्देश दिये थे और कहा था कि बादर पर ही हेलमेट का चालान होना चाहिए, शेहर के अंदर नहीं, इस फर्मान से लोगों ने राहत की सांस लिए और हेलमेट शेहर के अंदर कुछ लोगों ने लगाना बंद कर दिया, जिससे यहां पर पिछले लगबग 15 दिनों में सड़क खात्सों में लग लगातार गिरते जलस्तर पर नैनिताल डीम धीरज गर्बयाल ने चिंता जताई है, आपको बता दे कि गिरते जलस्तर पर डीम धीराज गर्बयाल का कहना है कि जलस्तर को मेंटेन करने के लिए बोर्वेल संचे बनाने की ज़रुत है, जिस भी जगा पर पानी के श्रोत है, उसके नजदीक बोर्वेल बना जाए या हैंडपम लगा जाए ताकि जलस्तर को मेंटेन किया जा सके जिसे लेकर प्रशासन के ओर से कारी योजना बनाई जा रही है तो वहीं डियम ने कहा कि तराई भवन में लगातार जलस्तर गिर रहा है क्योंकि साल बारिश कम होनी की वहीं रायवाला थाने का निरिक्षान करने पहुंचे एसपी देहात स्वतंतर कुमार सिंग ने यहाँ व्यवस्थाओं का जाइजा लिया इस दौरान उन्हें सभी व्यवस्थाओं दुरस्त मिली स्पी देहात स्वतंत्र कुमार सिंग ने अच्छे टरन आउट और सलामी ड्रिल के लिए साथी स्वतंत्र कुमार सिंग ने रायवाला थाने का निरिक्षन भी किया सबसे पहले साइ गीता चौधरी महिला कॉंस्टेबल विजेता सरिता, टीना और उमा ने पुलिस अदिक्षक ग्रामीन को शस्त्र सलामी दी जिसके बाद उन्होंने यहां मैला हेल्प डेक्स का रिबन काट कर उठाटन किया इस दोरान पुलिस कर्मियों की वेपन हैडलिक भी देखी गई साथ ही बैरिक, कम्प्यूटर कक्ष, मैस और साफ सफाई की व्यवस्ता की भी जाच की गई तो वहीं उन्होंने पुलिस के आलाफ सरों को थाने में आने वाले हर व्यक्ति की समस्या का हल थाने इस तर पर ही करने के आदिश दिये पुलिस अदिक्षक ग्रामीन स्वतंत्र कुमार सिंग ने बताया, निरिक्षन में वो थाने की व्यवस्ताओं से काफी संतुष्ट हुए आज थाने का अर्दवार सिंग निरिक्षन किया गया, यहाँ पे लगवग सारी चीजें दुरूस्त मुझे मिली हैं साफ सफाई भी अच्छी है, यहाँ पे जो टीम वर्क कर रही है, वो भी संतुष्ट जने के इनको कुछ निर्देश भी दिये गया है, जो माल का निस्तारण है, उसके बारे में दिया गया है कि जो भी पुराने माल है, उसको माननी नियाले से सामन्जे से स्थापित करते ह उसका निस्तारण सुनिश्यत करें, वहीं टीरी जिले में अपरादू पर नकेल कसने और जनता के साथ शशक्त समवाद इस्थापित करने के लिए SSP ने हेलो टीरी मेसेंजर प्लेटफॉर्म के तहत एक मोबाइल नमबर जारी किया है, जिस पर सभी तरह के अपरादू शि चालित किया रहे हैं, जिस पर मिली शिकायतों सुचनाओ की हर समय मॉनिटरिंग की जाएगी, साथ ही SSP ने बताया कि इस मैसेजिंग सुविधा से जहां विबिन अपराधिक अधिविधियों से संबंदित सूचनाओ से पुलिस को अवगत कराया जा सकता है, वहीं पुलिस यातायात, नशे की तसकरी, अवैद शराब की बिक्री, महिलाओ बच्चियों के साथ होने वाली घटनाओ की भी सूचना दी जा सकती है विडियो शेर करना चाहे, जो भी शिकायत, सुझाव या समस्या जनता सीधे पुलिस तक पहुचाना चाहे, वो इस नमबर के माधियम से पहुचा जा सकता है तो फिलाल इस बुलिटिन में मेरे साथ इतना ही, देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप जुड़े रहे हैं, जनतंत्र टीवी के साथ ममश्कार